प्रधान मंत्री नायंद मोदी की माहीरा बेन का निधन 100 साल की उम्र में अहमादाबाद के अस्पताल में लिए अमतिम सासे पधान मंत्री नहींद मोदी की मा हीरा बेन का निधन हो गया है जनकारी के मुताविक सुक्रवार की सुब़ तीन बज कर तीस मियट पर हीरा बेन मोदी ने आखरी सांसे लिया है बतादे तवियत खराब होने के बाद बुद्वार की सुब़ उन्हें अहमादाबाद के UN मेहता इंश्यूट आफ कार्डियोलोजी आइन रिसर्च सेंटर में भरती कराया गया था पीए मोदी अहमादाबाद के लिए रवाना हो चुके है ओ आठ बजे वहां पहुंच चुके है पीए मोदी ने मा के निधन पर ट्विट कर लिखा है सांदार सतावदी का इस्वर चर्णों में विराम मा मैं मैंने हमेशा उस्त्रिमूर्ती की अनुभूती की है जिसमें एक तपस्विक यातरा निशकाम करम योग का प्रतीक और मुल्योग प्रति प्रतिवध जिवन समाहित रहा है मैं जब उनसे सौवे जनम दिन पर मिला तो उन्होंने एक बात कही थी जो हमेशा याद रहती है बुद्धी से काम लो पवित्रता से जियो यानि काम करो बुद्धी से और जियन जियो सुधी से बता दे गांधी नगर सहर के पास रायसन गाओं में हीरा बेन पीएम मोदी के छोटे भाई पंकज मोदी के साथ रहती थी परधान मंत्री नियमित रूप से वहां जाते थे और अपनी यात्राव के बीच अपनी मां से मिलते थे गुरुवार को भी अस्पताल ने एक बियान जारी कर कहा था कि हीरा बेन मोदी की तवियर ठीक हो रही है सोमा भाई मोदी ने भी कहा था उनकी चीती में धीरे धीरे सुधार हो रहा है वह आज काफी बेहतर हैं उन्होंने अपने हाथ पैर भी चलाए हैं वहीं अस्पताल पहुँचे बीजेपी के दिगज नेतावों ने उनके एक से दो दिन में डिस्चार्ज होने की भी बात कही थी पीए मोदी बुद्धवार को दिली से अमादाबाद पहुँच चुके थे और अस्पताल जाकर मा का हाल चाल भी जाना था वह एक घंटे से अधिक समय तक अस्पताल में रहें उन्होंने सिविल अस्पताल में डॉक्टरों से भी बात की थी बता दे पीए मोदी के भाई प्रहलाद मोदी ने एक इंटर्विव में बताया था कि मा हीरा बा सभी तरह के घरेलू उपचार जानती थी वर्ड नगर के छोटे बचों और महिलाओं का इलाज करती थी कई महिलाए अपनी परिशानी दूसरों को बताने की वज़ाए हीरा बा को बताती थी मेरी मा जरूर अनपर थी लेकिन पूरा गां उन्हें डॉक्टर कहता था वहीं पीए मोदी ने अपने ब्लोग में लिखा था कि कैसे उनकी मान न केवल घर के सभी काम खुद करती थी बलिक परिवार पालने के लिए दूसरों के यहां काम भी करती थी वह कुछ घरों में बरतंद होती थी और घर के खर्चों को पूरा करने के लिए चर्खा चलाने के लिए भी समय निकालती थी बतादे पीए मोदी वर्डन अगर के उस छोटे से घर को अक्सर याद करते थे जिसकी छत और दिवारे मिट्टी की थी जहां वे अपने माता पिता और भाई बहनों के साथ रहते थे बतादे प्रधान मत्री नादमोदी अहमादाबाद यारपोट से अपने घर के लिए रवाना हो चुके हैं